नमस्कार, स्वागत है आप सभी का कालचक्र में। मैं हूं विपनेश माथुर और मेरे साथ हैं प्रश्न कुंडली विशेषज्ञ पंडित सुरेश पांडे जी। पंडित जी, स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
नंदी की मूर्ति जहां भी होगी भगवान शिव का वास और मां लक्ष्मी की कृपा भी साथ होगी। नंदी लाएं, खुशियां पाएं। देखिए Kaalchakra.
जी हां, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नंदी भगवान शिव के वाहन हैं। नंदी हर शिवालय में विराजमान रहते हैं। नंदी के दर्शन किए बिना भगवान शिव की पूजा अधूरी मानी जाती है। नंदी के कानों में कही गई हर बात देर हो या सवेर पूरी जरूर हो जाती है, ऐसी मान्यता है, ऐसा कहा जाता है। इसीलिए आज कालचक्र में पंडित सुरेश पांडे जी आपको कहने वाले हैं, नंदी लाएं खुशियां पाएं, क्योंकि नंदी की मूर्ति न सिर्फ आपके बिजनेस को तेजी से बढ़ाएगी बल्कि भगवान शिव की कृपा के साथ साथ मां लक्ष्मी का वास भी आपके घर, आपके बिजनेस में तरक्की कराएगा। इसके अलावा अगर आपका कोई सवाल मन में आता है, जैसा कि हम हमेशा कहते हैं, प्रोग्राम के दौरान आप पंडित जी से कुछ भी पूछना चाहते हैं तो आप हमें फोन कर सकते हैं। इसके लिए आपको हमारा नंबर नोट करना होगा। हमारा नंबर जल्दी से आप नोट कर लीजिए। नंबर है zero one two zero six six five two four one one. और आइए अपनी खास चर्चा की शुरुआत करते हैं। नंदी शिव के वाहन क्यों हैं, शिव मंदिर के वाहन नंदी क्यों रहते हैं और नंदी की मूर्ति लाने से कैसे शिव संग लक्ष्मी कृपा आप पा सकते हैं। अक्सर आपने देखा होगा पंडित जी, मंदिर के बाहर नंदी जरूर होते हैं और ये मान्यता है कि उनके दर्शन किए बिना आप भगवान शिव की कृपा नहीं पा सकते। और अक्सर मैंने देखा है कि एक कान इधर से बंद करते हैं तो दूसरी तरफ कान में आ, कुछ मांगते हैं आ, लोग या कुछ कहते हैं, जो भी उनकी मनोकामना होती है। तो नंदी की महिमा, उनका महत्व आज समझाइए।
देखो बेटा, मैं तो मनुष्य हूं, मैं नंदी की महिमा क्या बताऊंगा। वो देवाधिदेव महादेव के जो है प्रमुख गणों में से एक है। और अगर महादेव के बाद किसी की पूजा होती है तो नंदी की ही पूजा होती है।
जी।
और वो भोलेनाथ के अति सन्निकट हैं, भोलेनाथ के अति सन्निकट हैं। कोई ऐसा स्थान नहीं जब भोलेनाथ को, भोलेनाथ ने उनको मना किया हो कि यहाँ नंदी का प्रवेश नहीं हो सकता। ठीक है, तो उनकी महिमा अगर सरस्वती नहीं कह सकती, ब्रह्मदेव नहीं कह सकते, तो मैं अकिंचन क्या कहूँगा। हाँ, इतना जरूर है कि बचपन से देखता आ रहा हूँ, जहाँ शिवालय है, शिव मंदिर नहीं शिवालय है, वहाँ शिवालय के बाहर एक बैल की मूर्ति लगी रहती है और लोग श्रद्धा से उनकी पूजा अर्चना करते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
शिवालय में से शिवलिंग की पूजा करके जब लोग निकलते हैं तो नंदी को भी प्रणाम करते हैं। कुछ लोग नंदी के कानों में, मैंने सुना है, ओम नमः शिवाय कहते हैं, दो पांच बार दाहिने कान में नमः शिवाय कहते हैं। और लोगों से जब पूछा है कि ऐसा आप क्यों करते हैं, तो उनकी मान्यता है कि हम जो नंदी को कहते हैं वो नंदी हमारे भगवान शिव को वो बात पहुंचा देते हैं। लोगों की मान्यता है और मान्यता में भी काफ़ी सच्चाई दिखती है। केवल मान्यता अगर कुछ दिनों के लिए हो तो वो धीरे-धीरे ख़त्म हो जाती है, लेकिन मान्यता अगर सच्चाई से युक्त है तो वो अनवरत चिरकाल तक चलती रहती है।
जी। लेकिन नमः शिवाय की जगह वो अपनी मनोकामनाएं भी मांगते हैं, ऐसा भी मैंने सुना है, और एक कान को बंद करते हैं ऐसे।
हाँ, हाँ, हाँ। नहीं, आप नहीं समझती हो। अब जैसे हम तो मनुष्य हैं, अब हम मनुष्यों की एक क्वालिटी है, अगर हम भगवान को एक धूप बत्ती दिखाते हैं तो कह देते हैं कि भगवान मेरे बच्चे को पास कर दीजिएगा।
हम्म। जी। जी बिल्कुल।
अगर एक मतलब कि जो है मिठाई का भोग लगाते हैं तो कह देते हैं कि मेरी बेटी की शादी तय हो जाए। अगर थोड़ा सा मतलब कि पाठ कर लिए तो कहेंगे कि प्रभु अब अच्छी वाली नौकरी दिलवा दीजिएगा। मतलब हम कोई बिना मांगे तो पूजा करते ही नहीं है। हर पूजा में, हर उपासना में हमारे एक न एक डिमांड होती है। आप बिल्कुल सही कह रही हो कि कुछ लोग कानों में जो है वो मतलब कि अपनी डिमांड रखते हैं, सही कह रही हो।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन सच्ची बात मैं उन परम भागवतिक लोगों को कहता हूँ जो लोग मतलब कि भगवान शिव की कृपा चाहते हैं, जो लोग कुछ नहीं चाहते हैं, भगवान शिव की कृपा चाहते हैं, वो भ-, वो नंदी के कान में ओम नमः शिवाय ही कहते हैं। जो लोग कुछ नहीं चाहते हैं, ऐसे भी बहुत से लोग हैं जो कुछ नहीं चाहते हैं, केवल भगवान की कृपा चाहते हैं। जैसे चार प्रकार के भक्त होते हैं, अर्थार्थ, जिज्ञासु, आर्ताच, ज्ञानी।
हम्म।
अर्थार्थी जिज्ञासु वो होता है जो धन के लिए भगवान की पूजा करता है। जिज्ञासु वो होता है जो ये जानना चाहता है कि ये भगवत शक्ति है क्या।
जी।
आर्त वो होता है जो दुखों में पड़ा हुआ छटपटा रहा है और उसके कष्ट को आकर के प्रभु आप दूर करिए, वो स्मरण करता है, वो आर्त कहलाता है। और ज्ञानी वो होता है जो भगवान, भगवत भक्ति के लिए ही पैदा हुआ है और वो भगवान से पृथक नहीं है, इसलिए वो हर समय भगवान के मार्ग में लगा रहता है। और चारों प्रकार के भक्तों का भगवान कल्याण करते हैं। ये चार ही प्रकार के भक्त होते हैं। इन चारों प्रकार के भक्तों का भगवान कल्याण करते हैं और उनकी यथायोग्य मनोकामनाएं पूरी करते हैं।
पंडित जी, आपने कहा कि ओम नमः शिवाय बोल के भगवान शिव की कृपा मांगते हैं, जिस पर भगवान शिव की कृपा है उसके काम तो चाहे ऐसे भी हो वो अपने आप बन जाएंगे, तो कुछ मांगने की फिर जरूरत रह नहीं जाती है।
हाँ, ये बात सही है, लेकिन इतना है ना कि ओम नमः शिवाय जब कह देते हैं तो ओम नमः शिवाय कहने से पुनरपि जननम पुनरपि मरणम पुनरपि जठरे जननी जठरे शयनम, बार बार इस आवागमन के चक्र से मुक्ति मिलती है।
हम्म। हम्म। जी।
भगवान शिव की उस कृपा से शिवलोक की प्राप्ति होती है। भौतिक मनोकामनाएं तो भगवान शिव के चुटकी बजाने की बात है। आशुतोष तुम अवढर दानी, आरत हरहु दीन जन जानी। अरे उनके लिए कुछ देना तो कोई बड़ी बात है ही नहीं है, लेकिन वो वो दे सकते हैं जो कोई नहीं दे सकता है।
जी बिल्कुल।
इसलिए कि लोग तो देव हैं और देवता तो देव हैं, वो महादेव हैं, वो महादेव हैं।
जी बिल्कुल।
और इस सृष्टि में एक विधान है कि वो जिस संविधान में चाहें बिना किसी बहुमत के परिवर्तन कर सकते हैं और अपने अनुसार कर सकते हैं, उनको ये छूट है। बाकी सारे देवी देवता प्रारब्धों से बंधे हुए हैं, लेकिन शिवजी प्रारब्ध के वशीभूत नहीं है।
जब भी कोई बड़ा संकट आया है, जब कोई समाधान नहीं मिलता तो सभी देव भगवान शिव शंकर की ही शरण में जाते हैं।
जब समाज के ऊपर भी बहुत बड़ा मतलब कि संकट आता है ना, तो उस समय शिव ही सामने आते हैं।
हम्म।
जब हलाहल निकला, जहर निकला समुद्र से, तो उस जहर को छूने के लिए कोई तैयार नहीं था।
हम्म।
उस समय उस समाज के जहर को भी भगवान भोलेनाथ ने ग्रहण किया और उसे अपने कंठ में धारण करके नीलकंठ बन गए और सब देव देव रह गए, वो महादेव बन गए।
जी बिल्कुल।
तो कहना ये चाहता हूं कि जिस तरह गायों में कामधेनु श्रेष्ठ है, उसी तरह बैलों में नंदी श्रेष्ठ है। नंदी भगवान शिव के प्रमुख गणों में से एक हैं। नंदी के बारे में अगर आप ज्यादा जानना चाहते हो तो आप ये जान लीजिए कि पूर्व जन्म में वो शिलाद ऋषि थे, जिन्होंने हजारों वर्ष तक घनघोर तपस्या करके भगवान शिव को प्रसन्न किया था। जब भगवान शिव प्रसन्न हुए और बोले शिलाद ऋषि से कि वरम ब्रूहि, वरदान मांगो, तो उन्होंने कहा कि प्रभु, मैं सदा सर्वदा आपके सेवा में और आपके साथ रहूं। तो शिवजी ने उनको वरदान दिया कि वो हमेशा उनके साथ रहेंगे और उनके वाहन बनेंगे। भगवान शिव का नंदी को ये वरदान है कि जहां भी नंदी का निवास होगा उस स्थान में भगवान शिव भी वास करेंगे। इसलिए नंदी का पूजन शिव पूजन के समान ही माना जाता है। नंदी नंदी चैतन्यता के प्रतीक हैं जो खुली आंखों और खुले कान से व्यक्त अव्यक्त बातों को भान करता है। पुराणों के अनुसार भगवान शिव की तपस्या से किसी प्रकार का विघ्न, भगवान शिव की तपस्या में किसी प्रकार का विघ्न न पड़े, इसलिए नंदी चैतन्य अवस्था में उनकी तपस्थली के बाहर तैनात रहते हैं।
नंदी का पूजन करना भगवान शिव के पूजन का एक अभिन्न अंग है। नंदी को पुरुषार्थ का प्रतीक माना गया है, इसीलिए मानस पूजा में लिखा गया है, आत्मा त्वम गिरिजामति सहचरा प्राणा शरीरम गृह पूजा ते विषयोपभोग रचना निद्रा समाधि स्थिति संचार पदयो प्रदक्षिण विधि स्त्रोतानि सर्वा गिरो यद कर्मं क्रियते तदखिलम शंभो तव आराधनम। तो यहाँ कहने का मतलब ये है, आत्मा त्वम गिरिजामति सहचरा प्राणा, आपके सहचर जो नंदी हैं ये मनुष्य के प्राण स्वरूप हैं। प्राण स्वरूप का मतलब ये जो प्राण वायु हमारे शरीर के अंदर आ रही है, जा रही है, यही तो प्राण है और प्राण कोई दूसरा है। अगर दो मिनट के लिए किसी की सांस बंद कर दी जाए तो व्यक्ति तुरंत शरीर छोड़ देगा, उसका शरीर छूट जाएगा। तो सहचरा प्राणा मतलब नंदी क्या है? सहचर हैं। कैसे? प्राणवायु की तरह जीवन, जीवनी शक्ति देते हैं। तो नंदी के दर्शन करके उनके सींगों का स्पर्श करके माथे पर लगाया जाता है। ऐसा करने से व्यक्ति की बुद्धि, विवेक और ज्ञान जागृत होता है। जिन लोगों ने अपना नया बिजनेस शुरू किया है या जो अपने पुराने बिजनेस में और तेजी लाना चाहते हैं, वो अपने ऑफिस, शोरूम या दुकान में शिव के वाहन नंदी की प्रतिमा को जरूर स्थापित करें। नंदी की मूर्ति कारोबार में अचानक आने वाले संकटों से रक्षा करती है। दक्षिण पश्चिम दिशा में नंदी बैल की प्रतिमा स्थापित करने से बिजनेस को सुरक्षा मिलती है। अच्छे ग्राहकों को ये अपनी ओर आकर्षित करते हैं। ग्राहक आपसे संतुष्ट रहते हैं, जिससे उनका रिश्ता आपके साथ लंबे समय तक बना रहता है। जहां भी नंदी विराजमान होंगे वहां संकट नाम का शब्द नहीं रहेगा, इस बात में कोई दो राय नहीं। इसीलिए शिवालय में आप देखिएगा कि हर समय भगवान शिव के सानिध्य में नंदी जरूर रहते हैं और इसीलिए कहा गया है शिवालय कोट्यशः, मतलब कोई भी मंत्र, अनुष्ठान, जप, पूजा यदि शिवालय में की जाए तो वो करोड़ गुना फलदायी होती है। इसमें कोई संशय नहीं करना चाहिए। जय मां विंध्यवासिनी।
चर्चा हमारी आगे भी जारी रहेगी, लेकिन अब हम राशिफल की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। कैसी रहेगी आपकी आर्थिक स्थिति, कामकाज, रिश्ते और सेहत, साथ ही क्या है aaj ka upay आपके लिए, शुभ अंक क्या है, शुभ रंग क्या है, जानते हैं।
देखिए, आपकी मेष राशि अगर है तो आपका राशि स्वामी मंगल धन भाव में बृहस्पति के साथ बैठा हुआ है और चंद्रमा की स्थिति इस समय शनि के साथ आपके एकादश भाव में है। अगर आमदनी बढ़ाना चाहते हैं तो कुछ नया सोचिए। अगर नौकरी करते हैं तो अधिकारी भी आपसे प्रभावित होंगे। किसी बेहतरीन इंसान से मिलने का आपको मौका मिलेगा। तनाव बढ़ेगा। शरीर और दिमाग को आराम दीजिए। अपने लक्ष्य से मत भटकिए। पानी में थोड़ा सा कच्चा दूध डालकर स्नान करिए। शुभ अंक आपके लिए आठ है, शुभ रंग आपके लिए आसमानी है। जय मां विंध्यवासिनी।
अब आगे बढ़ते हुए वृषभ राशि की बात कर लेते हैं। कैसी रहेगी आर्थिक स्थिति, कामकाज, रिश्ते, सेहत, साथ ही क्या है aaj ka upay आपके लिए, शुभ अंक क्या है, शुभ रंग जान लेते हैं।
आपके राशि में मंगल और बृहस्पति की स्थिति है। आपका राशि स्वामी इस समय कर्क राशि में सूर्य के साथ गोचर कर रहे हैं शुक्र, इसलिए आमदनी बढ़ने का योग तो दिखाई दे रहा है। अगर आप विदेश से रिलेटेड कोई काम करते हैं, इंपोर्ट या एक्सपोर्ट का, तो उसमें भी आपको मुनाफा होगा। काम के कारण आपको यात्राएं करनी पड़ेंगी, दोस्तों के साथ समय बिताएंगे, शरीर चुस्त रहेगा, सेहत का साथ मिलेगा। गलत संगत और गलत आदतों से बचना चाहिए। दान पुण्य करने से लाभ मिलेगा। शुभ अंक आपके लिए छह है, शुभ रंग आपके लिए हरा है। जय मां विंध्यवासिनी।
और चर्चा को हम आगे बढ़ाएं उससे पहले एक दर्शक फोन लाइन पर इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं चेन्नई से। स्वागत है आपका कालचक्र में। अपना नाम बताकर प्रश्न कीजिए पंडित जी से।
हेलो, प्रणाम पंडित जी, मेरा नाम हसमा है।
क्या नाम है?
हसमा, H A S M A.
हम्म,
हशमा।
हाँ, मेरा पूरा फैमिली का बारे हम जानना चाहते हैं, मेरा और मेरा हस्बैंड का और मेरा बेटी का। अ, मेरा डेट ऑफ बर्थ है जनवरी 21 2000, 12:50 आफ्टरनून, दोपहर में। और मेरा हस्बैंड का नाम है राघव, सितंबर 8 1998 और सात बज के दो मिनट, अ, रात में। और मेरा बेटी का है अक्टूबर 27 2022, और दस बज, अ, टेन फोर्टीन रात में। मेरा ये जानना चाहते हैं कि हम अभी एगो प्राइवेट कोर्स कर रहे हैं आईटी में ज्वाइन करने के लिए, उसमें हमको अच्छा पे से एगो नौकरी मिलेगा और फ्यूचर में गवर्नमेंट जॉब का एगो चांसेस है क्या करके पूछना है। और मेरा हस्बैंड अभी ग-, अम, जिम में काम करते हैं, उनका भी फ्यूचर में कोई गवर्नमेंट जॉब की चांसेस है कि फॉरेन जाने की चांसेस है करके जानना चाहते हैं और कैसा रहेगा।
देखिए, मैं आपको बताना चाहूँगा, आपने प्रश्न किया है अपने आजीविका के बारे में, जो आप ट्रेनिंग ले रही हैं उसके संबंध में। तो बहुत साफ सी बात है कि चंद्रमा और मंगल की स्थिति चतुर्थ दशम है, चंद्रमा शनि के साथ है। अगर आप सरकारी नौकरी के बारे में सोच रही हैं तो मैं तो कहूँगा कि इस विषय में आप अपना ज़्यादा समय बर्बाद न करें। सरकारी नौकरी का कोई योग है नहीं। आप समय बर्बाद करके और बेमतलब डिप्रेशन में जाएं, इससे अच्छा है कि आप अपने योग्यता के अनुसार प्राइवेट सेक्टर में काम देख लें जिसमें आप सुखी रहेंगी। आपने अपने पति के बारे में जो प्रश्न पूछा है उसके बारे में आपको बताना चाहूँगा कि आपके प्रश्न के हिसाब से सप्तम भाव का स्वामी सूर्य है जो इस समय कर्क राशि में स्थित है और उससे आजीविका भाव का स्वामी जो है वो शुक्र है। सूर्य शुक्र की युति बनी हुई है। अभी उनका काम ठीक चल रहा है। मुझे लग रहा है कि मार्च 2025 के बाद उनके कार्य में उन्नति होगी और वो अपनी जिम्मेदारियों को अच्छी तरह से निभा पाएंगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। हाँ, उनको एक काम जरूर करना चाहिए। वो काम ये करना चाहिए कि उनको रोज सुबह सूर्योदय के समय उठ करके स्नान करना चाहिए और हो सके तो सूर्य को जल देना चाहिए। अगर सूर्य को जल देना शुरू कर दें तो निश्चित रूप से उनके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी, जो उनके कार्य में परिणाम देने में सहायक होगी। जय मां विंध्यवासिनी।
अगर किसी ने नया बिजनेस शुरू किया है या कोई बिजनेसमैन अपने पुराने बिजनेस को बढ़ाना चाहता है तो नंदी की प्रतिमा का कौन सा उपाय उसके लिए कारगर साबित हो सकता है, ये जानते हैं। कई बार पंडित जी ऐसा होता है कि हम एक कारोबार कर रहे हैं, वो बंद भी हो जाता है, लेकिन फिर कोई ऐसा वक्त आता है कि हम उसको रीस्टार्ट करना चाहते हैं, दोबारा शुरू करना चाहते हैं, तो नंदी की प्रतिमा उस वक्त हम कैसे पूजा करें, क्या उपाय करें, कैसे होगा संभव?
देखो विघ्नेश, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत।
हम्म
मन अगर हार गया ना तो आदमी हार गया, और मन अगर नहीं हारा, धैर्य रखकर संघर्ष कर रहा है, तो मन जीतेगा तो आप जीतेंगे।
हम्म हम्म
तो होता क्या है कि जब हमारे चारों तरफ निगेटिव वातावरण होता है और हम नकारात्मक ऊर्जा से भर जाते हैं तो हमारे आसान आसान काम भी बिगड़ जाते हैं।
हम्म बिल्कुल सही।
और जब हमारे अंदर सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह होता है, जब हमारे अंदर वही जैसे हनुमान जी के बारे में कहते नहीं हैं कि मुख प्रसन्न तन तेज विराजा, मानहु अपर गिरिन कर राजा।
हम्म हम्म
जब मन में एक पवित्र संकल्प शक्ति होती है तो चेहरे पर एक तेज उसका झलकता है।
हम्म
और जब मन में मलिनता होती है तो चेहरे पर एकदम अंधेरा छा जाता है। आप किसी को भी देख करके ये अनुमान लगा सकते हैं कि इसका मतलब कि आत्मविश्वास कैसा है।
जी।
व्यक्ति का आत्मविश्वास जो है उसके जीवन में उत्थान और पतन का प्रमुख कारण है। गीता में तो ये भी कहते हैं कि मन एवं मनुष्याणाम कारण बंध मोक्षयो। मन जो है मनुष्य का बंधन और मोक्ष का कारण है।
हम्म।
मन बहुत बड़ी चीज है और मन जितना दुनिया के अपराध हैं सब मन करवाता है। कोई ऐसा अपराध नहीं है जो मन न करवाता हो। और किसका मन करवाता है? अपना ही मन करवाता है। मन से बड़ा कोई शत्रु नहीं है, समझ रही हो? और मन से बड़ा कोई मित्र भी नहीं है। अगर काम, क्रोध, मद, लोभ, मोह, मद, मत्सर ये छह विकार को जीत करके काम निर्विकार हो जाए, मन निर्विकार हो जाए, तो भगवान गीता में कहते हैं इंद्रियाणाम मनश्चास्मि, इंद्रियों में मैं मन हूं।
हम्म।
लेकिन वो इंद्रियों में मन तब बनते हैं जब काम, क्रोध, मोह, लोभ, मद, मत्सर से आप दूर हो जाते हैं, तब वो इंद्रियाणाम मनश्चास्मि हो जाते हैं। तब उसी मन में प्रभु तत्व जो है वो प्रकट हो जाता है। उसी मन में वो प्रभु तत्व जो है प्रकट हो जाता है। और व्यक्ति जब मरता है ना, तो मरने के बाद व्यक्ति का मन जो है ये भी उसके साथ ही जाता है, चित्त भी उसके साथ ही जाता है। ऐसा नहीं केवल आत्मा जाती है मन नहीं जाता है। ये अगर मन न जाता और मन फिर न आता तो जब पैदा होता है बच्चा और माँ के स्तन के पास जाता है तो उसको कौन सिखाता है कि दूध ऐसे खींचो?
हम्म।
दूध खींचना उसे कौन बताता है, कैसे वो जान जाता है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो चूंकि उसका अभ्यास है जन्म जन्मों का, मन को मालूम है कैसे होता है, इसलिए ऐसा होता है। तो कहने का मतलब यह है, कुछ ऐसी प्रतिमाएं होती हैं, कुछ ऐसी मूर्तियां होती हैं जिन्हें देख करके मन में आह्लादित होना जो है स्वाभाविक है। उस
नंदी की प्रतिभा की हम बात कर रहे हैं तो मुझे याद आती है नेपाल में पशुपतिनाथ मंदिर में जो प्रतिमा है वो एक बहुत भव्य प्रतिमा है नंदी की, और उसके बारे में बहुत सारी ऐसी बातें हैं, मतलब एग्जैक्टली लोगों को नहीं पता, लेकिन वो एक अलग प्रतिमा है, उसको देख के एक अलग ही अनुभूति होती है।
देखो ऐसा है, मैं बता रहा हूं आपको, जब चांदी की कोई सुंदर सी प्रतिमा नंदी की और बढ़िया बनावट की और चमकते हुए चांदी की कोई सुंदर प्रतिमा और नंदी की सामने हो, तो आपको देख करके आपके नेत्रों को जो सुख मिलता है, आपको जो सुकून मिलता है, वो आपके मन को प्रसन्न किए बिना नहीं रह सकता है।
हम्म। हम्म। जी।
और जब आपका मन प्रसन्न होगा और जब सकारात्मक शक्तियां आपके शरीर में बढ़ेंगी तो कार्य में सफलता तो आपकी दासी बन जाएगी, सफलता तो आपकी दासी बन जाएगी। इसीलिए कार्य क्षेत्र या कारोबार में नंदी की प्रतिमा लगाने से आपके ऐसे कारोबारियों के साथ संबंध जुड़ जाते हैं जो विश्वसनीय होते हैं। पब्लिक लिमिटेड कंपनियां हैं या ऐसे व्यापारिक संस्थान हैं जहां पर शेयर का काम होता है, ऐसे जगहों पर नंदी ग्राहकों को और शेयर धारकों को कंपनी के प्रति उनके विश्वास और निष्ठा को मजबूत करते हैं। आपके बिजनेस को सुरक्षा देने के साथ-साथ नंदी की प्रतिमा आपके बिजनेस पार्टनर के बीच सौहार्दपूर्ण और मजबूत साझेदारी प्रदान करती है। किसी दूसरे बिजनेस ग्रुप के आप सहयोगी कंपनी हैं तो वहां भी आपको लाभ मिलता है। नंदी की प्रतिमा बिजनेस क्षेत्र में लगाने से आप एक बेहतर लीडर भी बनकर उभरते हैं। नंदी दक्षिण दिशा में, पश्चिम दक्षिण दिशा में लगाने के साथ ही बिजनेस क्षेत्र की पूरब दिशा में अगर इंद्र की मूर्ति स्थापित कर दी जाए तो ऐसा करने से आपका सामाजिक सरोकारों में बढ़ोतरी होती है। इसलिए अगर वैसे तो मंदिर में आप नंदी की जाके पूजा करते ही हैं विधि विधान से, उसमें तो कोई नई बात नहीं है, लेकिन आजकल जो शिव मंदिर हैं उस शिव मंदिर में नंदी की प्रतिमा आपको मंदिर के बाहर नहीं मिलेगी। वो नंदी की प्रतिमा आपको मंदिर के अंदर ही मिलेगी जहां शिव परिवार होगा। लेकिन सचमुच में शिवालय में जो मंदिर, शिवालय में जो नंदी के पूजन का महत्व है, शिवालय में जो नंदी के सन्मुख जाने का महत्व है, वो वैसे कहीं नहीं है। इसलिए शिवालय में जहां बाहर नंदी स्थापित हों और अंदर शिवलिंग गर्भगृह में मध्य में स्थापित हो, ऐसी प्रतिमाओं का दर्शन करने से जन्म जन्मांतर के पाप नष्ट हो जाते हैं। और नंदी से सच्ची जो भी आपकी मनोकामना हो कहने से वो तत्काल पूर्ण होती है। नंदी सब प्रकार के अशुभ को दूर करने वाले हैं। एक बार ये समझ लीजिए कि नंदी का चित्त में स्मरण होते ही आपके सारे दुख दरिद्र नष्ट हो जाते हैं। इसमें कोई अतिशयोक्ति मैं नहीं कह रहा हूं, ये अनुभव की हुई बात कह रहा हूं। इसलिए भगवान शिव में तो अनुराग रखिए। जैसे अगर आप हनुमान जी से कोई बात कहिए तो वो जल्दी राम जी तक पहुंच जाएगी, विश्वास मानिए। अगर आपको राम जी तक पहुंचना है तो हनुमान जी का नाम ले लीजिए, आप जल्दी राम जी के पास पहुंच जाएंगे। अगर आपको शिव जी के पास पहुंचना है तो नंदी की शरण हो जाइए, आप शिव तक पहुंच जाएंगे। आपको भगवान कृष्ण का प्यारा बनना है तो आप 5 बार राधा राधा कहिए, भगवान कृष्ण आपके पास स्वयं आ जाएंगे। कहने का मतलब यह है कि सबका संबंध है, इसलिए नंदी की पूजा करने से निश्चित रूप से मानसिक प्रसन्नता होती है और व्यक्ति के बुद्धि में विवेक जागृत होता है। जय मां विंध्यवासिनी।
और आइए अब मिथुन राशि की बात कर लेते हैं। आपका दिन आज कैसा रहने वाला है, आपका भाग्य आपका कितना साथ देगा, ये जानते हैं।
देखिए, आज का ग्रह गोचर आपका थोड़ा कम ठीक मुझे लग रहा है। जैसे क्या ठीक नहीं है, चंद्रमा और शनि विष योग बनाते हुए आपके भाग्य भाव में है। अगर आज थोड़ी सी भी लापरवाही करेंगे तो आपका कोई कीमती सामान खो सकता है, इसलिए अपने सामान के प्रति, अपने पैसे के प्रति सजग रहें। दूसरी बात, कोई भी काम करना हो तो योजना बनाकर करें। जीवन साथी के साथ हो सकता है कि कुछ समय के लिए मतभेद भी पैदा हो। दांत, पैर या पेट में भी तकलीफ हो सकती है। किसी से कड़वा नहीं बोलना चाहिए। स्नान करने के बाद तुलसी का पत्ता सेवन करना चाहिए। शुभ अंक आपके लिए नौ है, शुभ रंग आपके लिए केसरिया है। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब बात करते हैं आगे बढ़ते हुए कर्क राशि की, कह जानते हैं कि आज का दिन आपका कैसा रहेगा।
देखिए, कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा इस समय आपके अष्टम भाव में अर्थात मृत्यु भाव में गोचर कर रहा है और शनि के साथ है, लेकिन डिग्री उसकी बिल्कुल लास्ट है। इस समय 28 डिग्री पर गोचर कर रहा है, तो बहुत घबराने की बात नहीं है। घंटे दो घंटे तक ऐसी स्थिति रहेगी अभी से लगभग 12 बजे तक कि जब आपके खर्चे बढ़े रहेंगे, लेकिन उसके ठीक बाद आप माता-पिता की मदद करेंगे, कोई बड़ा कारोबारी लेन देन करेंगे, अपने बच्चों के साथ समय बिताएंगे। आज आपको आलस्य नहीं करना चाहिए, व्यायाम और सैर करने की आदत डालना चाहिए। अगर धैर्य नहीं रखा आपने तो असफलता भी हाथ लग सकती है। पंछियों को सात प्रकार के अनाज मिला के डालें। शुभ अंक आपके लिए सात है, शुभ रंग आपके लिए पीला है। जय मां विंध्यवासिनी।
में नंदी आएंगे तो खुशियां तो लाएंगे ही, भोलेनाथ संग मां लक्ष्मी की कृपा भी आपको दिलाएंगे। चलिए बिजनेस की बात तो हो गई, अब जानते हैं आमदनी बढ़ाने, परेशानियों से मुक्ति पाने और रिश्तों को संवारने में नंदी की मूर्ति कितनी असरदार साबित हो सकती है, अब ये जानते हैं। पंडित जी बताइए।
देखिए, <coughs> घर की तिजोरी हो या कैश बॉक्स हो, अगर उसमें छोटी सी चांदी की या पारे की नंदी की मूर्ति आप किसी शुभ मुहूर्त में स्थापित कर लें तो आप विश्वास करिए धन धान्य का भंडार भरा रहेगा। जब भी आप कैश बॉक्स खोलें, जब भी आप अपना तिजोरी खोलें, तो सबसे पहले नंदी के पास अपना हाथ स्पर्श करके प्रणाम करें और उसके बाद जो कैश बॉक्स का ऑपरेशन आपको करना हो वो करें और फिर बंद करते समय भी प्रणाम करके बंद करें। आप विश्वास करें, ये उपाय तो है बड़ा आरा आसान, लेकिन इसका चमत्कार बहुत है। सम्मान के साथ अपने कैश बॉक्स या तिजोरी में एक लाल रंग का या सफ़ेद रंग का रेशमी वस्त्र बिछाकर और उसी पर एक कोने में आप नंदी को स्थापित कर दीजिए। घर में शिवलिंग के साथ ही माता पार्वती, भगवान गणेश, स्वामी कार्तिकेय और नंदी की प्रतिमा पूजा स्थान में जरूर रखनी चाहिए। इनको शिव परिवार ही कहते हैं। इन सभी की पूजा एक साथ करने से बहुत लाभ मिलता है। नंदी पर विराजित या फिर ध्यान की मुद्रा में बैठे भगवान शिव की प्रतिमा घर में लगाने से परिवार में क्लेश समाप्त हो जाता है, घर में प्यार बढ़ता है और बच्चों की एकाग्रता बढ़ती है। सभी तरह के कष्ट, रोग और कलेश से मुक्ति पाकर मनोकामनाएं पूरी करने के लिए कृष्ण पक्ष की पंचमी, द्वादशी, शुक्ल पक्ष की षष्ठी और त्रयोदशी तिथियों में महादेव नंदी पर सवार होकर संपूर्ण विश्व में भ्रमण करते हैं। इसलिए इन तिथियों में शिवलिंग का रुद्राभिषेक जरूर करना चाहिए। देखिए, ऐसा है, हमारे यहाँ ज्योतिष शास्त्र में कहा गया है, तिथिम च दुगुणिम कृत्वा पंचभिर्भाग मा हरेत सप्तभिस्तु हरित भागम से सांके फलमादिशेत। तिथि को दुगुना करके, पांच उसमें जोड़ करके और सात का भाग देने पर जो शेष आता है उसी के अनुसार शिववास माना जाता है। एकेन बस्ते कैलासे द्वितीयम गौरी सन्निधौ तृतीयम वृषभारूढ़म सभा यात्रा चतुर्थ के। अगर एक बचे, एकेन बस्ते कैलासे, अगर शेष एक बचे तो भगवान शिव का वास कैलाश पर होता है। द्वितीयम गौरी सन्निधौ, अगर दो शेष बचे तो वो माँ पार्वती के सानिध्य में रहते हैं। तृतीयम वृषभारूढ़म, तीन शेष बचे तो बैल पर आरूढ़ रहते हैं। सभा यात्रा चतुर्थ के, और चार शेष बचे तो सभा या यात्रा में रहते हैं। इस तरह से एक दो तीन शेष बचने तक भगवान की आराधना का, अनुष्ठान का, जप का और रुद्राभिषेक का विधान है। चार पाँच छः सात में कोई विधान शास्त्र सम्मत नहीं है। इस बात को भी ध्यान रखना चाहिए। शिव पूजन में शिववास देखना चाहिए।
और शिव जी के लिए अगर हवन कर रहे हैं तो उसमें अग्निवास का भी विचार करना चाहिए। अग्निवास यदि पृथ्वी लोक में होगा तभी वो हवन आपके लिए शुभकारी होगी। पाताल लोक की अग्नि और आकाश लोक की अग्नि मृत्युकारक होती है। इसलिए जब भी कोई आपको भगवान शिव से संबंधित हवन करानी हो तो उस दिन के अग्निवास का विचार आपको विद्वान से करवाना चाहिए। सैका तिथि वरयुता कृताप्ता शेषई गुणभ्रय भू अग्निवास शेषाय सौख्याय शशियुग्म शेषई प्राणार्थनाश दिव्य भूतले च। ये अग्निवास निकालने की विधि है जो विद्वानों को मालूम होती है। तो आपको ये मालूम होना चाहिए कि शिव पूजा में शिववास आवश्यक है और हवन में अग्निवास आवश्यक है। लेकिन जहाँ ज्योतिर्लिंग है, जहाँ मतलब कि शिवालय है, जहाँ मूर्ति की प्रतिष्ठा की गई है, वहाँ के लिए आपको शिववास देखने की जरूरत नहीं है। वहाँ हर समय आप अभिषेक पूजा कर सकते हैं। लेकिन अगर आप अपने घर में पार्थिव शिवलिंग बनाकर, मिट्टी का शिवलिंग बनाकर और उनकी पूजा कर रहे हैं तो वहाँ शिववास का देखा जाना बहुत जरूरी है। जैसे बारह ज्योतिर्लिंग जो हमारे हैं, इन द्वादश ज्योतिर्लिंगों में तीन सौ पैंसठ दिन चौबीस घंटे भगवान शिव की पूजा का विधान है। वहाँ कोई शिववास नहीं देखा जाता है। जय मां विंध्यवासिनी।
चर्चा पंडित जी के साथ और भी हमारी आगे जारी रहेगी, लेकिन अभी हम आगे बढ़ते हुए सिंह राशि की बात कर लेते हैं। आपका दिन आज कैसा रहने वाला है, पंडित जी से ये जानते हैं।
देखिए, अगर आपकी सिंह राशि है तो आपको बताना चाहूँगा कि आपके राशि में इस समय बुध गोचर कर रहा है। आपके दसम भाव में मंगल और बृहस्पति हैं। आमदनी बढ़ेगी और बचत भी होगी। ननिहाल से धन लाभ का योग बन रहा है। काम के सिलसिले में यात्रा करनी पड़ेगी। टकराव के बावजूद वैवाहिक जीवन सुखी रहेगा। शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। सावधानी यह है आपके लिए कि नकारात्मक विचार और समय की बर्बादी से बचिए। मूंग की दाल की मिठाई छोटी कन्याओं को खिलाइए। शुभ अंक आपके लिए पाँच है, शुभ रंग आपके लिए लाल है। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब आगे बढ़ते हुए बात करते हैं कन्या राशि की। कैसी रहेगी आर्थिक स्थिति आपकी, कामकाज कैसा रहेगा, रिश्ते, सेहत और साथ ही क्या है aaj ka upay आपके लिए, शुभ अंक क्या है और शुभ रंग क्या है, ये जानते हैं।
देखिए, कन्या राशि में तो केतु की स्थिति है ही है और व्यय भाव में राशि का स्वामी बुध है, तो अपना बजट मत बिगाड़िए भैया, वरना आर्थिक तंगी झेलनी पड़ेगी। कारोबार में लाभ मिलेगा, नया काम शुरू कर सकते हैं। बाहर के लोग घर के मामलों में दखल देंगे।
तनाव महसूस करेंगे आप, सोच समझकर फैसला लीजिए। किसी सामाजिक स्थान में पौधा लगाइए। शुभ अंक आपके लिए तीन है, शुभ रंग आपके लिए गुलाबी है। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब अपनी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। अक्सर मंदिरों में जहां भी नंदी की मूर्ति स्थापित होती है, लोग उनके कान में अपनी मनोकामना कहते हैं। इसका पौराणिक महत्व क्या है और इसके भी कोई खास नियम होते हैं क्या? पंडित जी ने थोड़ा सा आपको बताया है, लेकिन अब डिटेल में इस पर बात करते हैं। पंडित जी, बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि अमूमन लोगों को बहुत उत्सुकता होती है। जैसे शिवलिंग पे जल चढ़ाते हैं, वो नंदी के दर्शन करके, मैंने कहा ना, मैंने देखा है एक कान को बंद करते हैं, उसकी, उसका मतलब क्या है, एक कान को क्यों बंद करते हैं, और दूसरे
ताकि उस कान से वो बात निकल न जाए।
ओके, और दूसरे से कुछ कुछ वो बोलते हैं।
नंदी के कान में भी अपनी समस्या या मनोकामना कहने के कुछ नियम हैं, उनका पालन जरूरी है। जैसे नंदी के कान में अपनी मनोकामना कहने से पहले नंदी का पूजन करना चाहिए। गंधाक्षत पुष्प धूप दीप नैवेद्य से पूजन करना चाहिए। उनके माथे पर तिलक करना चाहिए और अगर एक माला हो तो उनके गले में माला डालनी चाहिए और कुछ उनके नैवेद्य भोग प्रसाद के रूप में भी कोई फल चढ़ाना चाहिए। मनोकामना बोलने के बाद उनके पास कुछ भेंट जरूर रखनी चाहिए। भेंट प्रसाद के रूप में भी की जा सकती है। नंदी के कान में अपनी मनोकामना कहते समय इस बात का ध्यान रखें कि आपकी कही हुई बात कोई और ना सुने। मतलब इस तरह से कहें कि आपकी बात केवल नंदी सुने। नंदी के कान में अपनी बात कहते समय अपने होठों को अपने दोनों हाथों से ढक लें, ऐसे ऐसे करके बोलें। नंदी के कान में कभी भी किसी दूसरे की बुराई या दूसरे व्यक्ति के बुरा करने की बात न कहें, केवल अपने कल्याण की बात कहें। ऐसा करने से आप शिव के क्रोध के भागी बन जाएंगे। अपनी मनोकामना नंदी की प्रतिमा के किसी भी कान में आप कह सकते हैं, लेकिन शास्त्रों में नंदी के बाएं कान में मनोकामना कहने का ज्यादा महत्व माना गया है। जय मां विंध्यवासिनी।
तुला राशि की हम बात करें उससे पहले एक दर्शक हैं, उनसे बात कर लेते हैं। स्वागत है अंजलि जी आपका कालचक्र में, अपना प्रश्न कीजिए पंडित जी से।
हेलो पंडित जी, राम राम।
राम राम।
हाँ पंडित जी, मेरा नाम अंजलि है, मेरी डेट ऑफ बर्थ है चार मई उन्नीस सौ इक्यानवे। मुझे अपने अपने बड़े भैया के बारे में पूछना है। मेरी शादी कब होगी, शादी का जीवन कैसा रहेगा, कैसे लड़के शादी होगी, कहाँ होगी? और मेरे भैया की डेट ऑफ बर्थ है नौ सितंबर उन्नीस सौ तिरासी, उनकी शादी कब होगी, उनकी शादी के लिए क्या करें, कैसा जीवन रहेगा उनका शादी के बाद?
देखिए, ऐसा है, जहां तक आपके विवाह का प्रश्न है तो मंगल और शुक्र दोनों की स्थिति तृतीय एकादश है। अगर आपके घर वाले और आप स्वयं थोड़ा सा प्रयास करें, थोड़ा सा प्रयास का मतलब दुर्गा सप्तशती के दस पाठ संपुटित, सर्वाबाधा विनिर्मुक्तो धन धान्य सुतान्वित मनुष्यो मत प्रसादे न भविष्यति न संशय। शुक्रवार के दिन अगर आप पाठ करा लें, पाठ में आप बैठें पूजा में और हवन कर लें, तो निश्चित रूप से इस साल जनवरी फरवरी तक आपके विवाह का योग बन जाएगा। दूसरा प्रश्न आपने अपने भाई के विवाह के लिए किया है, तो मैं बताऊं कि ये आपके अंजलि देखो बड़े भाई हैं और इस हिसाब से अगर देखा जाए तो शनि और मंगल की स्थिति चतुर्थ दशम है। इनके विवाह में बहुत देर हो चुकी है, अब ये इकतालीस साल के हो चुके हैं और इनके विवाह में बहुत प्रतिबंधक योग भी है। अभी शीघ्र विवाह की संभावना कहीं से दिख नहीं रही है। अगर इन्हें विवाह की इच्छा है तो इन्हें सौ दिन तक लगातार शाम को सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए। पंचमुखी हनुमान जी की मूर्ति घर में रख करके, नौ इंच से छोटी पंचमुखी हनुमान जी की मूर्ति रख करके उनकी रोज पूजा करनी चाहिए और सौ दिनों तक लगातार शुचितापूर्वक सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए। इससे हनुमान जी की कृपा से इनके दाम्पत्य जीवन में एक नया मार्ग खुलने का संकेत मिलेगा। जय मां विंध्यवासिनी।
तुला राशि की अब बात कर लेते हैं आगे बढ़ते हुए, आज आपका दिन कैसा रहने वाला है, आपका भाग्य कितना स्ट्रांग रहेगा ये जान लेते हैं।
देखिए, तुला राशि से व्यय भाव में केतु है, धन भाव का स्वामी मंगल अपने भाव को देख रहा है। दोस्तों के कारण धन लाभ हो सकता है, लेकिन सेविंग्स नहीं हो पाएगी, बचत नहीं हो पाएगी। काम में प्रगति तो होगी, नई योजनाएं भी बनेगी। विवाद को बढ़ाने से अच्छा है कि आप समझौता कर लें। सेहतमंद रहना है तो नशीली किसी चीज का त्याग करें। अहंकार और मतभेद से बचना होगा। किसी भूखे व्यक्ति को भोजन कराएं। शुभ अंक आपके लिए चार है, शुभ रंग आपके लिए नारंगी है। जय मां विंध्यवासिनी।
और जयपुर से इस वक्त अनु जी फोन लाइन पर मौजूद हैं। स्वागत है आपका कालचक्र में। अपना सवाल कीजिए पंडित जी से।
चलिए, उनसे संपर्क अभी नहीं हो पा रहा है हमारा, लेकिन लखनऊ से गीता जी इस वक्त हमारे साथ जुड़ गई हैं। स्वागत है आपका, प्रश्न कीजिए पंडित जी से।
प्रणाम पंडित जी, मैं लखनऊ से गीता मैं लखनऊ से गीता बोल रही हूँ।
हाँ, सदा सुखी रहे।
मुझे अपने पति और दोनों बेटों के बारे में बात करनी थी। मेरे पति का जन्म है दो अक्टूबर उन्नीस नाइनटीन सिक्सटी नाइन, सात बज के पंद्रह मिनट सुबह। और बड़े बेटे का जन्म है दो सितंबर उन्नीस सौ सत्तानवे, सात बज के ग्यारह मिनट शाम को, दिन मंगलवार। और तीसरा बेटा जो है मेरा, दूसरा बेटा है सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार तीन को, सात बज के उनतालीस मिनट सुबह रविवार को। पंडित जी, मुझे अपने पति के बारे में पूछना है कि हमारा व्यापार है चप्पलों का, चप्पल और जूतों का व्यापार फुटवियर का है, तो पिछले कई सालों से हमारा व्यापार दिन ब दिन नीचे जाता जा रहा है। इस समय तो ये हालत है कि साल भर में मुश्किल से चार छः महीने ही काम मिल पाता है हम लोग को। क्या हमें अपनी जगह बदल लेनी चाहिए, किसी और मार्केट में शिफ्ट करना चाहिए? हमने बड़ी कोशिश की इस दुकान को सेल करके हम कहीं और, लेकिन कहीं कुछ समाधान नहीं निकल रहा है।
देखो गीता, ऐसा है कि तुम्हारे पति भाव का स्वामी सूर्य है और उनके आजीविका भाव का स्वामी शुक्र है। सूर्य और शुक्र दोनों तुम्हारे पति भाव के व्यय भाव में बैठे हुए हैं। काफी लगभग पाँच छह सालों से इनका काम निरंतर नीचे की तरफ जा रहा है। इनकी योजनाएँ सफल नहीं हो पा रही हैं और जिस स्थान पर इनका व्यावसायिक स्थल है उस स्थान पर बहुत बरकत नहीं है। स्थान परिवर्तन सबसे उत्तम रहेगा। स्थान परिवर्तन करने के लिए अगर आप इस नवरात्र में प्रयास करें तो स्थान परिवर्तन हो सकता है। दूसरी बात ये बताना चाहूँगा कि थो-, थोड़ा सा आपके पतिदेव की सेहत में भी अब गिरावट के संकेत दिखाई दे रहे हैं। ये हड्डियों से संबंधित और पेशाब से संबंधित रोग की तरफ इशारा कर रहे हैं। इन्हें सावधानी बरतनी चाहिए और अपने खान पान को ठीक रखना चाहिए। अपना विटामिन डी, विटामिन बी ट्वेल्व, इन सब चीज़ों की जांच करा लेनी चाहिए और अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक रहना चाहिए। बेटे के बारे में जो तुमने प्रश्न किया है तो तुमने एक ही बेटे के बारे में प्रश्न किया है जो 97 का बॉर्न है। उसके बारे में ये बताना चाहूँगा कि देखो, यद्यपि उसका स्वामी ग्रह बुध है और उसके आजीविका भाव का स्वामी ग्रह बृहस्पति है, वो अपने समय के हिसाब से सफलता ले लेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। अभी तो वो 27 साल का हो रहा है, लेकिन वो अपने समय के अनुसार सफल हो जाएगा और अपनी जिम्मेदारियों को ठीक से निर्वहन करेगा। बस उससे कहना ये है कि वो रोज गणेश चालीसा का पाठ कर लिया करे। अगर वो गणेश चालीसा का रोज पाठ करेगा तो वो एक आज्ञाकारी और बहुत ही अच्छा लड़का साबित होगा। जय मां विंध्यवासिनी।
आप अगर अपने घर या कार्यक्षेत्र में नंदी की प्रतिमा ला रहे हैं तो आपको भी कुछ खास नियमों का पालन करना होगा और कुछ खास बातों को भी हमेशा ध्यान में रखना होगा। वो नियम और वो बातें क्या हैं ये पंडित जी आपको बताएंगे। पंडित जी बताइए।
देखो, कर्मकांड में तो हर चीज में नियम होता है। सनातन धर्म में जितना भी कार्य है उसके पीछे कोई न कोई ठोस वजह होती है, उसके पीछे कोई न कोई ठोस वैज्ञानिक कारण होता है जिसको आप किसी भी कसौटी पर कसकर देख सकते हैं।
हम्म। जी।
सनातन धर्म में ऐसे ही नहीं है कि चींटी को आटा खिला दो, चींटी को चीनी खिला दो, ऐसे नहीं है। उसके पीछे भी कारण है कि चींटियां जमीन के बिल में बिल बनाती हैं और उसमें ऑक्सीजन जाती है और ऑक्सीजन जब मिट्टी में जाती है तो उससे जमीन की उर्वरा शक्ति बढ़ती है। मतलब कितनी छोटी छोटी बात है।
बिल्कुल।
नाग पंचमी के दिन हम नाग को दूध पिलाते हैं। नाग अगर मिल जाए, डस ले तो आदमी मर जाएगा, लेकिन उसको भी हम नाग पंचमी के दिन दूध पिलाते हैं। क्यों पिलाते हैं? नागों का रहना भी जरूरी है। हमारा कृषि प्रधान देश है। सर्प जो है वो जितने भी कृषि को नुकसान पहुंचाने वाले कीड़े मकोड़े हैं उनको खा जाते हैं। तो मतलब हमारे सनातन धर्म में हर चीज़ का कोई न कोई लॉजिक है, हर चीज़ का कोई न कोई महत्व है। तो उसी तरह से नंदी की प्रतिमा आमतौर पर सोमवार को ही खरीदनी चाहिए। सावन के किसी भी सोमवार को नंदी की प्रतिमा खरीद कर आप ला सकते हैं। इसके अलावा बुधवार, गुरुवार या शुक्रवार को भी नंदी की प्रतिमा खरीदना शुभ होता है। घर लाकर नंदी की प्रतिमा को एक साफ बर्तन में कच्चा दूध डालकर एक दो घंटे के लिए रखें। इसमें प्रतिमा के सारे दोषों की शांति हो जाएगी। फिर प्रतिमा को कच्चे दूध से निकालकर साफ पानी से अभिषेक करें। साथ में ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करते हुए कुमकुम और गुलाल से नंदी का पूजन करें। उस दिन लाभ की चौघड़िया देखकर उसी मुहूर्त में प्रतिमा को स्थापित करें। जय मां विंध्यवासिनी।
अहमदाबाद से दिव्य प्रकाश जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। स्वागत है आपका कालचक्र में। जो भी आप सवाल पंडित जी से करना चाहते हैं अब आप कर सकते हैं।
जी पंडित जी प्रणाम।
हाँ, सदा सुखी रही भैया।
पंडित जी मेरा नाम दिव्य प्रकाश है, मेरा जन्म 13 अक्टूबर 1999 है, बिहार सीतामढ़ी जिला। जी मैं अपने जी मैं अभी गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहा हूँ, तो क्या उसमें अपॉर्चुनिटी है मेरी और मेरा आगे का फाइनेंशियल कंडीशन कैसा रहेगा?
जी
और जी मैं अपनी सिस्टर के बारे में पूछना चाहता हूँ, उनका जन्म 3 फरवरी 2003 का है, 5 फरवरी 2003 का है, और उस, उनका भी जन्म सीतामढ़ी बिहार का है, तो उनका आगे का करियर कैसा रहेगा? उन्होंने अभी बीसीए कंप्लीट किया है।
देखिए, ऐसा है बेटा, सही बात यह है कि प्रिपरेशन आप कर रहे हैं, हमारी शुभकामना, लेकिन सच्ची बात यह है कि आपके आजीविका भाव का स्वामी बृहस्पति अपने भाव से सदाष्टक योग बना रहा है, छठवां आठवां है, जो इस बात का संकेत है कि सरकारी नौकरी का योग नहीं है। अगर आप समय अपना बर्बाद करना चाहें तो बर्बाद करें, नहीं तो प्राइवेट सेक्टर में लग करके आप अपनी ज़िंदगी को सुधार और संवार सकते हैं। बहन के बारे में जो आपने प्रश्न किया है उसके बारे में ये आपसे कहना चाहूँगा कि देखिए, उसके आजीविका भाव का स्वामी शनि है, वो कंप्यूटर से ही रिलेटेड नौकरी करेगी और अच्छी नौकरी करेगी और धीरे-धीरे उसकी अच्छी ग्रोथ भी होगी। लेकिन ज़्यादा अच्छा होगा कि उसके पंचम भाव का स्वामी बुध इस समय सप्तम भाव में है, अगर उसको एमसीए भी करवा दिया जाए तो शायद ये सोने पर सुहागा का काम करेगा और फिर उसके ज़िंदगी में कभी रुकावट नहीं आएगी। जय मां विंध्यवासिनी।
अब हम वृश्चिक राशि की बात करते हैं आगे बढ़ते हुए और जानते हैं कि आज आपका दिन कैसा रहने वाला है।
देखिए, वृश्चिक राशि से सप्तम भाव में इस समय मंगल और बृहस्पति गोचर कर रहे हैं और चतुर्थ भाव में शनि और चंद्रमा का गोचर है, दसम भाव में बुध का गोचर है। अगर इन सारी ट्रांजिट को देखा जाए तो हम ये कह सकते हैं कि अगर आप वृश्चिक, वृश्चिक राशि के जातक हैं तो लंबे समय के लिए कहीं आप अपना पैसा लगाइए। आज कुछ स्वास्थ्य पर भी पैसा खर्च हो सकता है, लेकिन अच्छी बात यह है कि कोई अच्छी खबर मिलेगी। साझेदारों से सावधान रहें। वैवाहिक जीवन में रिश्तेदार, रिश्तेदार दखल देंगे। स्किन एलर्जी के कारण परेशान हो सकते हैं। ज़्यादा भावुक ना हो, तेल का दान करें। शुभ अंक आपके लिए एक है, शुभ रंग आपके लिए गुलाबी है। जय मां विंध्यवासिनी।
और जमशेदपुर से जयप्रकाश जी इस वक्त हमारे साथ फुल लाइन पर जुड़ गए हैं अपने सवाल के साथ। आपका स्वागत है, आप अपना प्रश्न पंडित जी से अब कर सकते हैं।
बाबा प्रणाम।
हाँ, सदा सुखी रहिए।
बाबा मेरा डेट ऑफ बर्थ है पाँच चार उन्नीस सौ साठ, पाँच पचास सुबह में मेरा जन्म है।
जी।
और बेटी का है चार चार चौदह चार अंठानवे, एक तेरह ए एम में जन्म है इसका, जमशेदपुर में।
जी।
अच्छा, चौबीस दस चौरानवे बेटा का बाबा, तीन है दो पैंतालीस में इनका जन्म है। जरा सा हम लोग के बारे में बता दीजिए कि क्या कैसे कैसे चलेगा बाबा।
आपका तो ठीक है, लेकिन अब आप थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य के प्रति सावधान रहिए। एक बार आप अपने लीवर की जांच करवा लीजिए, अपने ब्लड प्रेशर और शुगर की जांच करवा लीजिए, क्योंकि आपका स्वास्थ्य थोड़ा सा प्रभावित होता हुआ दिखाई दे रहा है और ये स्वास्थ्य आपका अप्रैल तक प्रभावित रह सकता है। इसलिए आप अपना रूटीन चेकअप अगर कराते रहेंगे तो इससे आपको लाभ मिलेगा। बाकी आपका जीवन संतुलित व्यतीत हुआ है, कोई बहुत चमत्कार तो आपके जीवन में नहीं हुआ है, लेकिन कुछ बुरा भी नहीं हुआ है। जहाँ तक बच्चों का प्रश्न है तो आपके पंचम भाव का स्वामी बुध है, जो इस समय सिंह राशि में स्थित है और उससे भाग्य भाव का स्वामी मंगल है।
बच्चों का भविष्य ठीक है, ये अपने समय में अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करेंगे, लेकिन इतना जरूर कह सकते हैं कि दोनों का भाग्य जो है वो सामान्य है, बहुत उच्च कोटि का भाग्योदय नहीं है, सामान्य है। लेकिन अगर दोनों भगवान गणेश की उपासना करें और साल में एक बार गणेश जी का सहस्रार्चन करें तो निश्चित रूप से इनके भाग्य में चार चांद लग सकता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। जय मां विंध्यवासिनी।
अब बात कर लेते हैं जल्दी से धनु राशि की। क्या कहता है धनु राशि का राशिफल, कैसा रहेगा आज का दिन, जानते हैं।
देखिए, धनु राशि के जातकों को बताना चाहूंगा कि आपका राशि स्वामी बृहस्पति इस समय वृषभ राशि में गोचर कर रहा है मंगल के साथ। ऐसे में अगर देखा जाए तो धनु राशि के जातकों को ये कह सकता हूं कि अगर आप आज गोल्ड में निवेश करें तो आपको फायदा मिल सकता है। सभी काम अच्छी तरह से पूरे होंगे। जीवन साथी की सेहत की चिंता रहेगी, भाग दौड़ बढ़ेगी, लेकिन सेहत का साथ मिलेगा। अपनों की अनदेखी करने की गलती ना करें। घर में गंगा जल का छिड़काव करें। शुभ अंक आपके लिए दो है, शुभ रंग आपके लिए हरा है। जय मां विंध्यवासिनी।
और अभी इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं, बात कर लेते हैं मकर राशि की। चलिए जान लेते हैं कि आज आपका भाग्य आपका कितना साथ देगा।
देखिए, मकर राशि के जातकों को बताना चाहूंगा कि इस समय आपका राशि स्वामी कुंभ राशि में द्वितीय भाव में चंद्रमा के साथ है। अगर आज आप कहीं पैसा लगा रहे हैं तो उसमें धनहानि हो सकती है। नई साझेदारी और नए काम के लिए दिन ठीक है। अपनी बात साबित करने के लिए दूसरों पर हावी ना हो। मन शांत रखें। जीवन साथी की सेहत का ध्यान रखें। गैर कानूनी काम, जल्दबाजी और ईर्ष्या से बचें। किसी धर्म स्थान की सफाई करें। शुभ अंक आपके लिए पांच है, शुभ रंग आपके लिए नीला है। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब बारी आ जाती है कुंभ राशि की। चलिए बात कर लेते हैं, जानते हैं कि आज आपका भाग्य कैसा रहेगा, आपका दिन कैसा रहेगा।
अभी तक इस समय तक तो आपके राशि में चंद्र शनि की युति बनी हुई है, लेकिन घंटे दो घंटे बाद ये युति खत्म हो जाएगी। इसलिए हमें जो दिखाई दे रहा है वो ये कि खर्च बढ़ सकता है और हो सकता है कि आज किसी जरूरी काम के लिए आपको कर्ज भी लेना पड़े। काम में गलती हो सकती है, मन भटकेगा। घर में मेहमान आ सकते हैं, रिश्तेदार आ सकते हैं। शरीर में दर्द बढ़ सकता है। अपने विचारों में लचीलापन लाएं। किसी धर्म स्थान में शहद का दान करें। शुभ अंक आपके लिए आठ है, शुभ रंग आपके लिए सफेद है। जय मां विंध्यवासिनी।
और अब बारी है मीन राशि की। चलिए जान लेते हैं मीन राशि वाले जातकों का भाग्य आज कैसा है।
मीन राशि के जातकों को बताना चाहूंगा कि आपके राशि में राहु की स्थिति है और आपके व्यय भाव में शनि के साथ चंद्रमा है। ये धनहानि का संकेत कर रहा है। आपको अपने संसाधनों का सही उपयोग करना चाहिए। आपके ऊपर आज वर्क प्रेशर ज़्यादा रहेगा, इसलिए सही योजनाएं बनाइए। अपनों से दिल की बात कह सकते हैं, इससे आपको हल्कापन महसूस होगा। शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। विद्यार्थी गलत संगत और समय की बर्बादी से बचें। किसी मंदिर में बादाम का दान करें। शुभ अंक आपके लिए सात है, शुभ रंग आपके लिए पीला है। जय मां विंध्यवासिनी।
आज की हमारी ईमेल कुंडली विजेता कौन है हम आपको बताएं और पंडित जी आपके सवाल का जवाब दें। उससे पहले एक कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं अयोध्या से। दिनेश जी, स्वागत है आपका, प्रश्न कीजिए पंडित जी से।
हेलो।
हाँ बोलिए।
पंडित जी प्रणाम।
सुखी रहिए भैया।
अ, हमारा डेट ऑफ बर्थ पाँच अक्टूबर उन्नीस सौ नवासी।
हम्म।
तो हम जमीन का कारोबार करते हैं, सफलता नहीं मिल रही है पंडित जी।
हम्म, हम्म, ठीक है। दसम भाव का स्वामी भी बृहस्पति है और दिनेश के नाम से मीन राशि बनती है, उससे भी मतलब कि बृहस्पति की स्थिति बन रही है। प्रश्नकाल में अगर देखा जाए तो सदाष्टक योग है। अप्रैल तक आपको अपने काम को ठीक गति पर लाने के लिए ओम ब्रिंग बृहस्पतये नमः इस मंत्र का रोज दस माला जप करना चाहिए। ये मंत्र अगर आप दस माला जप पचासी दिनों तक कर लें तो मेरा दावा है कि आपका काम बहुत अच्छा चल जाएगा और आपको अपने काम में सफलता मिलेगी। अपनी परिवार में अपनी माँ से या पत्नी से किसी से कहिए कि वो केले के पेड़ में बृहस्पतिवार को जल और हल्दी डाला करें और थोड़ी सी भीगी हुई चने की दाल और गुड़ किसी गाय को बृहस्पतिवार को खिलाया करें। इससे आपका भाग्योदय हो जाएगा और आपको सफलता मिलने लगेगी।
चलिए बात कर लेते हैं आज के हमारे लकी ईमेल कुंडली विजेता की। आज के हमारे ईमेल कुंडली विजेता है मुंबई के रहने वाले प्रभास दिनेश मकवाना और ये इस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद भी हैं। प्रभास जी, स्वागत और मुबारकबाद आपको। आपकी डिटेल पंडित जी के पास पहले से ही मौजूद है, आप अपना प्रश्न पंडित जी से कीजिए, क्या जानना चाहते हैं आप?
आ, पंडित जी, मेरा नाम प्रभाष मकवाना है, मैं मुंबई का रहने वाला हूँ। मेरा, मेरे, मेरे लिए और मेरे छोटे भाई के लिए प्रश्न है। मेरा नाम, मेरा जन्म तारीख है सत्ताईस एक दो हजार और मेरे छोटे भाई का जन्म तारीख है बारह छः दो हजार दो। मेरा जन्म समय है सुबह का पाँच बज के पचपन मिनट, दिन गुरुवार, और मेरे भाई का है शाम का छह बज के पाँच मिनट बुधवार।
मेरा प्रश्न ये है कि मेरा मुझे जॉब करना चाहिए या बिजनेस करना चाहिए, और मैं पढ़ाई भी कर रहा हूँ, कॉम्पिटिटिव एग्जाम है ग्लोबली सीएमए करके मैनेजमेंट स्टडीज का, उसमें क्या मुझे सफलता मिलेगी और क्या मेरा विदेश जाने का यो, योग है? और मेरे भाई के लिए मुझे ये प्रश्न पूछना है कि वो जॉब करे या बिजनेस करे, और वो पढ़ाई में बहुत कमजोर है तो उसका क्या रहेगा? और
देखिए, आपको व्यवसाय करना चाहिए। आप कन्या राशि में पैदा हुए हैं, धनु लग्न है आपकी, लग्न में शुक्र है, दसम भाव में चंद्रमा है और आपके कुंडली में केवल एक बहुत प्लस पॉइंट है, वो है सूर्य अपने उच्च के नवांश में, सूर्य उच्च के नवांश में है। अगर आप सरकारी नौकरी के लिए प्रयास कर रहे हैं तो अभी तो नहीं सफलता मिल सकती है, लेकिन तीन साल के बाद सत्ताईसवें साल में आपको सफलता मिल सकती है। अगर इतना पेशेंस आपके पास है तो सरकारी नौकरी के लिए प्रयास करिए, और नहीं तो आपको कॉस्मेटिक से रिलेटेड, श्रृंगार प्रसाधन सामग्री से रिलेटेड कोई व्यवसाय अपना शुरू करना चाहिए जो बहुत ऊंचाई तक जाएगा। जहां तक आपने छोटे भाई के बारे में प्रश्न पूछा है तो एक बात जान लीजिए कि आपके तृतीय भाव का स्वामी शनि नीच राशि में है और वहां मंगल बैठा हुआ है। सहज मंदिर सहज मंदिर गे तपनात्मजव भवति सर्व सहोदर नाश का। मंगल तीसरे भाव में हो तो भाइयों का नाश करने वाला होता है, और तीसरे भाव का स्वामी शनि अगर नीच राशि में हो तो ऐसे जातक का जो छोटा भाई होता है वो रुग्ण, बीमार और मानसिक रूप से कम विकसित होता है। तो आपको चाहिए कि भाई का सुख मिले और भाई सुरक्षित रहे, उसके लिए आपको ओम संग शनैश्चराय नमः इस मंत्र का दस माला जप एक सौ दो दिन करना चाहिए और एक सौ दो दिन पूरा होने पर किसी आचार्य ब्राह्मण को बुला करके शनि का हवन करवाना चाहिए और दान पुण्य करना चाहिए। इससे लाभ मिलेगा, इससे भाई सुरक्षित रहेगा। जय मां विंध्यवासिनी।
चलिए जल्दी से अपने स्पेशल सेगमेंट की शुरुआत करते हुए बात करते हैं दूषित चंद्रमा की। अगर आपकी कुंडली में चंद्रमा दूषित होकर अशुभ फल दे रहा है तो आपको इससे बचने के लिए कौन से उपाय करने चाहिए, आइए जान लेते हैं। पंडित जी बताएं।
चंद्रमा कर्क राशि का स्वामी होता है, चंद्रमा वृषभ राशि में उच्च का होता है और वृश्चिक राशि में नीच का होता है। चंद्रमा के मित्र ग्रह सूर्य और बुध हैं, राहु केतु शत्रु ग्रह हैं, जबकि मंगल, गुरु, शुक्र और शनि चंद्रमा के समग्रह माने जाते हैं। चंद्रमा जल तत्व से संबंध रखता है। ऐसे में चंद्रमा अगर कुंडली में कमजोर हो तो जल संबंधी रोग होते हैं, जैसे मूत्राशय, मधुमेह, अतिसाह, अनिद्रा, नेत्र रोग, पीलिया, मानसिक तनाव, मानसिक रोग, सर्दी, जुकाम, खांसी, सांस या फेफड़ों के रोग होने की संभावना बढ़ जाती है। ऐसे में कुंडली में चंद्रमा दूषित हो तो मोती धारण करने से लाभ मिलता है, लेकिन वो लग्न पंचम नवम का स्वामी होना चाहिए। चांदी का चौकोट टुकड़ा अपने जेब में रखना शुभ होता है। चंद्रमा को बल देने के लिए सोमवार को शिवलिंग पर कच्चे दूध से अभिषेक करना चाहिए। शुक्ल पक्ष के चंद्रमा के दर्शन करना चाहिए और चंद्र त्राटक करना चाहिए। चंद्र त्राटक क्या है? आंखों की पलकें न झपकें और चंद्रमा की तरफ आप यथासंभव समय तक देखते रहें। ये चंद्र त्राटक कहलाता है। इसका अभ्यास करने से मन में शीतलता आती है। जय मां विंध्यवासिनी।
पंडित जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
उम्मीद करते हैं आज का विषय आपको पसंद आया होगा। कल फिर एक नए विषय और आपकी परेशानी को दूर करने के लिए ढेरों उपाय लेकर आएंगे हम पंडित जी के साथ। तब तक के लिए कालचक्र की टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।